आर्पी भारत केवल खबरें और कुछ नहीं नवश्टार मैं गूँ अंजली आर्पी भारत मैं आपका स्वागत करती हूँ तो चले शुड़ात करते हैं आज की किसी खास खबर से आजसू पार्टी की ओर से विधान सबास तरिये कारिकरता सम्मेलन कायोजन किया गया मधुपूर शहर के अग्रिसेन भवन में आजसू पार्टी की ओर से विधान सबास तरिये कारिकरता सम्मेलन कायोजन किया मौकी पर पहुंचे आजसू पार्टी के केंद्री मुखी प्रवक्ता डॉक्टर देव शरन भगत समेत अन्यप पदालिकारी वहीं कारिकरता उन्हें आजसू के पूर्व मधपुर विधानसवा प्रत्याशी गंगा नारायन सिंग का भी गरम जोशी से स्वागत किया कारिकरम को सर्व प्रत्म स्वामी विवेकानंद की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर वदी प्रजूलित कर किया गया मौके पर पहुंचे डॉक्टर देव शरन भगत ने बताया कि आगामी 22 जनवरी को मधुपर में केंद्रे सभा कायूजन की तयारी को लेकर बैठक में चर्चा की जाएगी वहीं उन्होंने इशारों इशारों में यह भी बताया कि आने वाले आगामी मधुपर विधान सभाव चनाव को लेकर पार्टी अपनी इस तर से मजबूत करने की पहल कर रही है और प्रखंड के हर एक बूत पर अपना कार्यकरता तयार कर रही है देवघर से इमत्याद अंसारी की रेपोर्ट पूर में अरिता जी युवा दिवस्भी है तो युवा दिवस्भी मनाएंगे और यहां के कार्जकरताओं के साथ बैठक भी करेंगे साथी साथ जो बाइस तारिक को केंद्रिय सभा पार्टी का हर वर्ष नए साल में केंद्रिय सभा होती है इस बार सभागे से मदुपूर में केंद्रिय सभा कायोजन किया जा रहा है तो उसकी तैयारी के संदर में भी जायजा लेंगे और पूरे यहां के संगठने की स्थिति के प्यारे में भी सर्चाटबेंगे। जहां संगठन मजबूत होगा, जहां खेत तयार होगा, उपज भी हो सकता है, बढ़िया होगा, तो हम सबसे पहले आप इस संगठन को मजबूत करने के लिए साब पानता है